असलाम लेकूम कुछ दिन पहले बनाया देवफा के गिटार टैब्स प्ले किये थे और इसके इंचे कुछ कमेंट्स आये थे कि आप लोग वह सीखना चाह रहे हैं तो मैं इसके लिए एक लैसन बना रहा हूं जल्दी जल्दी से करेंगे और इसको देखके आप सीखने की कोशिश किजिएगा इतना मुश्किल नहीं है सिंपल दो पर ये सौंग है बी पर और ए पर इन दो स्ट्रिंग्स के ओपर ये पूरी टैब्स प्ले हुए हैं तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं अब जो इसमें फर्स्ट टैब बचेए वो थर्ड फ्रेट B स्ट्रिंग से शुडू हो रहे हैं थ्री से फॉर पर स्लाइड करना है फिर फॉर से six पर फिर फॉर फिर six से च्राइड करना है eight पर और दें six अगर आप slide नहीं कर सकते हैं तो 3 से 4 पर hammer on भी कर सकते हैं तो ठीक है यह हो जाएगा 3 से 4, 4 से 6 और 6 से 8, 8 के बाद then 6 और इसके बाद जो वह पांट आता है फिलर है बीच में तो यह भी बिल्कुल सिंपल है 3, 1, 3, 4, 4, slide, 6 बिल्कुल इस तरह easy, slowly slowly इसको करना है और यह आपका clear हो जाएगा यह सारा B string पर है तो मैं साथ यहां पर mention करूंगा इस जगह पर steps तो वह भी आप देख लिएगा next जो इसके बीच में है वह भी सेम इसी तरह से और इसके बाद आगे जो main song शुरू होता है वह B string 6 fret से शुरू हो रहा है हां याद है वह दोस्ती का हर मजा तो simple से क्या है 6 B string पर 5 E string पर फिर E string पर 6 तो यह simple है इसको अपने 3 time करना है then again वह दोस्ती जो भी lyrics इसके आगे तो वह 3 time मतलब 6 time total play होगा और आपका जो फर्स वाला है वह clear हो चाहेगा उसके बाद मैं आपको साथ play करके सुना देता हूँ अब इसके आगे लगां के शर्त वह तो वह 10th fret से है ठीक है तो 10th fret दोबल 8 10 फिर तो तो slowly slowly इसको देखना है 10 पर 2 times फिर 8 10 8 10 8 10 10 10 6 8 6 8 तो इसको भी इसी तरह है दो बार करने के बाद बो नोट हाई हो जाता है ठीक है जब यहां से यह है नोट तो इस पर इस तरह से है थर्टीन पर दो बार फिर फिफटीन थर्टीन एलेवन तर्टीन एलेवन थर्टीन एलेवन तैन एट एट और जो हमने शुरू में प्ले किया था इंट्रो फिर वही है मेरे यारा तेरी यारी है वो थर्ड प्रेट ले तो उसके बाद जो लास्ट पार्ट है दिल का दिल से हुआ है एदेवफा वो फोर्थ फ्रेट पर ऐसे फोर्ट फ्रेट बी स्रिंक शिक्स फोर्ट से स्लाइड करना है बैक थ्री पर फिर थ्री से स्लाइड बन पर फिर फिर वन से हैमर ओन करना है थ्री पर पर फिर फोर फोर पर दो बार और सेकेंड टाइम स्लाइड शिक्स तो इस तरह संपर करेगा तो इसको थोड़ा ध Stitcher नहीं हूं तो मस तो यह सिखने में को यह भी आपको उनी दिफिक talents वैपट नोटे दूंगा को थोड़ा वीडियो को देखना स्लोली स्लोली देखना कपी और की कोशे करना तो महां अच्छा हो जाएका और जो है Concept को कुमेंट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो जब देखोगे तो जब देखोगे तो ज्यादा वीडियो डालेंगा तो चैनल सब्सक्राइब करते हैं और थैंक यू सो मच